नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल Money Guruji पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ireland वर्सेस south Africa के बीच खेले जाने वाले तीसरे वनडे मुकाबले के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो मुकाबला खेला जाने वाला है वो होने वाला है सत्रह जून, यानी कि आज दोपहर में तीन बजकर पंद्रह मिनट से कैस्टल एवेन्यू डबलिन के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाएगा। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो, टेलीग्राम जो है वो है हमारा Money Guruji के नाम से, पैंतीस हज़ार छः सौ यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। लिंक आपको मिलेगी टेलीग्राम की वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। ध्यान रखना टेलीग्राम पर आज चल रहे हैं लगभग पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा के गिव अवे बिल्कुल फ्री में खेलने को आपको वहाँ पर मिल रहा है। तो टेलीग्राम से ज़रूर से जुड़कर मुफ्त में जीतने का फ़ायदा उठाइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं, एक नज़र डाल देते हैं स्टेट्स पर। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। अगर जाने ओडीआई स्टेट्स के बारे में तो आप देखोगे दोनों टीमों के, सॉरी अभी तक इस ग्राउंड पर जो मुकाबले खेले गए हैं ओडीआई के, वो खेले गए हैं चौबीस मुकाबले। उसमें से नौ मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, चौदह मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो टीम बाद में बल्लेबाजी करती है उसे थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। हाईएस्ट फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर बना है वो बना है दो सौ सत्रह का, जो कि क्लियरली दर्शा रहा है एक बैलेंस विकेट है। जितना ज़्यादा एडवांटेज यहाँ पर बल्लेबाजों को मिलता है उतना ही ज़्यादा गेंदबाजों को भी मिलता है। हाईएस्ट यहाँ पर तीन सौ इक्यासी का बना है, लोवेस्ट यहाँ पर अस्सी रन बने हैं। अब फ्रेंड्स स्कोरिंग पैटर्न से अच्छे से समझ में आता है कितने रन यहाँ पर बन सकते हैं। तो आप देखोगे दो सौ से कम रन यहाँ पर सबसे ज़्यादा बार बने हैं वो बने हैं नौ बार, फिर दो सौ से दो सौ उनपचास के बीच में छः बार, दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे के बीच में सात बार और तीन सौ के ऊपर ओनली दो बार बने। तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स मुझे ऐसा लग रहा है दो सौ बीस दो सौ पच्चीस का करीब स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करूं तो Ireland की टीम ने अपने पिछले पांच मुकाबलों में से ओनली एक मुकाबला जीता है। south Africa की टीम ने अपने पिछले पांच मुकाबलों में से south Africa की टीम ने तीन मुकाबले अपने नाम किए। तो south Africa टीम का पलड़ा थोड़ा सा यहाँ पर भारी नजर आता है। हेड टू हेड मुकाबलों की बात की जाए तो हेड टू हेड मुकाबलों में भी आप देख सकते हो South Africa won, South Africa won, South Africa won, South Africa won और south Africa वोन। पिछले पांच मुकाबले में हेड टू हेड मुकाबले की बात करूँ तो पांचों के पांचों मुकाबले जो जीते हैं वो जीते हैं south Africa की टीम ने। अब फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको अपनी टीम में लेना, वरना कहीं ना कहीं थोड़ा रिस्क हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर गेबी लुइस की Ireland टीम से बात करें तो गेबी लुइस और यहाँ पर जॉर्जिना डैमसी दोनों बहुत अच्छा काम किया इस सीज़न में। वहीं पर south Africa की टीम से अगर बात करें तो आप देखोगे लारा गुडल बहुत ही बेहतरीन खेल रही है, ओपनिंग करती है south Africa की टीम से। वहीं पर टीम की जो मेन गेंदबाज है शबनम इस्माइल बहुत कमाल की गेंदबाजी कर रही है इस सीज़न में। बात कर लेते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल Playing 11 के बारे में।
Ireland टीम से अगर मैं बात करूँ तो लिया पोले, गैबी लुइस है, Mary Waldron, Rachel Delaney, Sophia McMahon, A Kelly, Sarah Forbes, Georgina Dempsey, Jane Mogury, फिर हम बात करें यहाँ से सारा मुरे और अलाना डेलजी। तो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है Ireland की पॉसिबल Playing 11. अगर लास्ट मैच की इनकी गेंदबाजी की बात करूँ तो लास्ट मैच में ओनली जॉर्जना डेम्पसी ने एक विकेट लिया था, लगभग 10 ओवर किए थे, उनसाठ रन देकर, बाकी किसी भी गेंदबाज को कोई भी विकेट नहीं मिला था। बात कर लेते हैं south Africa की टीम से। south Africa की टीम से आप देखोगे लारा गुडल है, लॉरा वॉलवर्ट है, Andrie Steyn, Suni Luis, C Troen, Delmi Tucker, Trisha Chetty, Trisha Chetty sorry guys. फिर हम बात करें शबनम इस्माइल, एंडी क्लर्क और यहाँ से अयम बका खाका, राइजबी नतोजकी। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है south Africa की टीम। हालांकि फ्रेंड्स इस मैच में आपको बड़े बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं। लास्ट मैच में गेंदबाजी की बात करें तो शबनम इस्माइल ने 3 विकेट निकाले थे, एंडी क्लर्क ने 2 विकेट लिए थे, दोनों ने 10-10 ओवर गेंदबाजी की थी। फिर यहाँ से हम देखें राइजीबी ने 1 विकेट अपने नाम किया था, सुनी लुइस ने 7 ओवर में उनचालीस रन देकर 1 विकेट अपने नाम किया था। बाकी खाका को विकेट नहीं मिला था, ना ही टक्कर को मिला था और ना ही ट्रोइन को विकेट लास्ट मुकाबले में मिला था। देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर ले विकेट कीपर सेक्शन में, तो यहाँ पर वॉल्ड्रॉन का ऑप्शन है, त्रिशा चेट्टी का ऑप्शन है। हालांकि वॉल्ड्रॉन का ऑप्शन हमें तो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर नजर आता है। बात कर लेते हैं बल्लेबाजी सेक्शन की, तो यहाँ पर गेबी लुइस को मैंने लिया है, लॉरा वोल्वर्ट को मैंने लिया है और मैंने लिया है लारा गुडेल को। तीनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मैंने लिए हैं। फिर यहाँ पर जो ऑप्शन है आपके पास एस फॉब्स का ऑप्शन है, ए डेलजल का ऑप्शन है, आर डिलेनी का ऑप्शन है, तो आप चेंजेस कर सकते हो। सॉरी गाइस, यहाँ पर मैंने 4 बल्लेबाज लिए, यहाँ पर ए स्टेन को लिया जो कि south Africa टीम से ओपनिंग करती है और ये चारों के चारों बल्लेबाज काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। तो फिलहाल मैंने A Steyn, L Goodell, Laura Wolvaardt और गैबी लुइस मेरी टीम में आ जाती है। 3 ऑलराउंडर में लेकर चलूँगा, लिया पोल को मैंने लिया है, सुनी लुइस को मैंने लिया है और एंडी क्लर्क को मैंने लिया है। ऑप्शन आपके पास ए केली का है, आपके पास सी ट्रोइन का भी ऑप्शन है और एस मैकमोहन और डी टक्कर। तो ऑप्शन बहुत सारे, उनमें से अगर कुछ अच्छे ऑप्शन की बात करूँ तो मैकमोहन का अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, ए केली का अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सी ट्रोइन को Grand league में ट्राई करिएगा, कभी भी ज़्यादा ओवर करके विकेट 2 से 3 विकेट नहीं निकाल सकती है। फिलहाल मैंने एंडी क्लर्क, सुनी लुइस और लॉरा वॉल एल पोल को अपनी टीम में जगह दी है। 3 गेंदबाज में लेकर चलूंगा, शबनम इस्माइल को, जी डेम्पसी को और मैंने लिया है आयुम बका खाका को। आपके पास जो ऑप्शन है वो बहुत सारे ऑप्शन है, चेंजेस कर सकते हो। मैग्यूरी का ऑप्शन है, सारा मुरे का ऑप्शन है, या फिर न तो ये जो प्लेयर है राइजीबी, राइजीबी आपके लिए Grand league पिक बन सकते हैं, इन्हें Grand league में जरूर ट्राई कीजिएगा। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। Money Guruji नाम से टेलीग्राम में 35,600 यूजर जुड़ चुके हैं, इसी टेलीग्राम को जाकर आपको फॉलो करना है फाइनल अपडेट के लिए। देख लेते हैं टीम का प्रीव्यू।
तो दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। A Steyn, Laura Wolvaardt, Laura Goodall, Waldron, Gaby Lewis, Suni Luus, L Paul, Andy Clark, Ayabonga Khaka, Shabnim Ismail और जी डेम्सी। कैप्टन मेरी रहेगी इस मैच में शबनम इस्माइल, वाइस कैप्टन मेरी रहेगी सुनी लुइस। आप थोड़ा बहुत चेंजेस भी यहाँ पर कर सकते हो, जैसा कि लॉरा गोल्ड एल गोडेल को भी आप कैप्टन कर सकते हो, वहीं पर एल पोल को वाइस कैप्टन कर सकते हो। इस तरह से आप चेंजेस कर सकते हो। अगर आप एक बैकअप टीम से खेल रहे हो या Grand league team से आप खेल रहे हो तो शबनम इस्माइल और एंडी क्लर्क को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर कीजिएगा। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइए, फाइनल अपडेट फाइनल टीम वहीं पर मिलेगी और फ्री एंट्री टेलीग्राम पर चल रही है। टेलीग्राम के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.